हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। Welcome to talk with Abdul YouTube channel, जहां पे हम डेली Latest Job Updates को डिस्कस करते हैं और हर बार की तरह आज भी आप लोगों के लिए बेहतरीन अपडेट लेकर आया हूं। एसएससी ने जॉब अपडेट अनाउंस की हुई है, 12th पास एलिजिबल है, मतलब कि यहाँ पे ग्रेजुएशन का कोई ऐसा मैंडेटरी क्राइटेरिया नहीं है। फिर भी अगर आपने किया होगा तो बहुत अच्छा रहेगा। इस वीडियो को एंड तक देखना, अगर आप एलिजिबल हो सारी चीज़ें आपके फेवर में आती है, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करूंगा। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं आज की इस अपडेट को और सबसे पहले इंपॉर्टेंट डिटेल्स eligibility criteria देख लेते हैं। वैसे अगर पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल को तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। अगर आप फ्रेशर हो तो इस चैनल पर सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर्स की ही आपको अपडेट देखने को मिलेगी, तो अपने दोस्तों को भी बताओ और लाइक का टारगेट रखते हैं 3000 लाइक्स। यहाँ पे अगर बात करें ना तो इंपॉर्टेंट डेट्स पहले देख लेते हैं। पहला पेज है नोटिफिकेशन का, यहाँ पे 8 जुलाई से ये स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट 29 जुलाई है। आप आराम से अप्लाई कर सकते हो, लेकिन सारी चीज़ें सुन लेना, समझ लेना, उसके बाद आप प्रोसीड करना। यहाँ पे इन्होंने सीबीटी कंडक्ट करने का कहा है और ये बताया हुआ है अक्टूबर 2022 अप्रॉक्सीमेटली इन्होंने टेंटेटिव शेड्यूल दिया है कि एग्जाम कंडक्ट की जाएगी। और यहाँ पे अगर हम पोस्ट की बात करें तो head constable, assistant wireless operator and teleprinter operator ये इन्होंने बताया हुआ है और ये Delhi Police में रहने वाली है। आगे अगर बात करते हैं कि भाई यहाँ पे क्राइटेरियाज क्या है और नंबर ऑफ Vacancies इन्होंने इन्फॉर्म कर दी है। यहाँ पे Head Constable की ओपन Vacancies कुछ डिपार्टमेंटल है, कुछ एक्स सर्विसमैन है, लेकिन ओपन Vacancies 171 है जनरल कैंडिडेट के लिए और टोटल यहाँ पे बात करें ओपन Vacancies 459 है। Head Constable फीमेल में भी ऐसा ही है, यहाँ पे ओपन Vacancies 96 है और टोटल सारी कैटेगरीज को मिला के 256 Vacancies है। और अगर हम यहाँ पे टोटल की बात करें तो टोटल 850 करीब करीब Vacancies अनाउंस की गई है मेल और फीमेल मिला के। इन्होंने दोनों का टेबल सेपरेटली दिया हुआ है। अब लेवल 4 का यहाँ पे पे आपको मिल जाएगा जिसमें 25,500 बेसिक पे रहेगा। मतलब कि अगर आप यहाँ पे सिलेक्ट होते हो 25,500 आपको बेसिक मिल जाएंगे, अलाउंस वगैरह वो सब एक्स्ट्रा रहेंगे। तो यहाँ पे आप समझ के चल सकते हो कि 40 से 40,000 के करीब आपका यहाँ पे मंथली ग्रॉस रहेगा जिसमें सब कुछ आ जाएगा। ये मैं बेसिक बता रहा हूँ और अगर मुझे कोई ऐसा कैलकुलेशन जैसा मिल जाता है तो स्क्रीनशॉट आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे eligibility criteria में कोई टेंशन लेने जैसा नहीं है। यहाँ पे क्वालिफिकेशन में 10+2 ही का है, 12th पास का है, बट एक छोटी सी कंडीशन और भी ऐड हुई है। इन्होंने बताया हुआ है कि 12th के अंदर आपका यहाँ पे 10+2 विथ मैथमेटिक्स एंड साइंस आपका होना चाहिए। यहाँ पे रिकॉग्नाइज बोर्ड होना चाहिए with science and mathematics as a subject ये होना चाहिए। या फिर अगर नहीं है तो आप नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट अगर आपके पास है mechanic cum operator electronic communication system में, तो बिल्कुल आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोफेशनल अटेनमेंट्स में इन्होंने कहा है कि भाई अगर प्रोफिशिएंसी कंप्यूटर ऑपरेशन में रहेगी तो बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें आपकी English word processing speed, 1000 key depressions in 15 minutes and test of basic computer functions, जहां पे कंप्यूटर शुरू करना, बंद करना, प्रिंटिंग करना, MS Office, saving, modification, type text, paragraph setting, numbering, basic, बहुत बेसिक चीज़ें इन्होंने मांगी हुई है जो आराम से हर किसी के पास होती है। सो, आप यहाँ पे एलिजिबल हो। बट यहाँ पे इन्होंने टेन प्लस टू में विथ साइंस एंड मैथमेटिक्स का है, ये मेरे ख्याल से क्या लगता है कि टेंथ स्टैंडर्ड का साइंस एंड मैथमेटिक्स है, ट्वेल्थ से कोई लेना देना नहीं है। अदरवाइज ये मेंशन करते हैं कि ट्वेल्थ साइंस होना चाहिए। तो आप में से जो भी किसी भी फील्ड से अपना ग्रेजुएशन किए हो, इनफैक्ट अगर आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया हुआ है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो। अब आप में से बहुत सारे कहेंगे कि ये काफ़ी ज़्यादा बेसिक वैकेंसी है, लेकिन अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो सैलरी बहुत डिसेंट मिल रही है और आप अभी यहाँ पे सिलेक्ट हो सकते हो। देन आप यहाँ पे आगे चल के कोई स्विच भी कर सकते हो, लेकिन इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अभी अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है। आगे बात करते हैं सिलेक्शन किस तरीके से होगा एंड अप्लाई करने की प्रोसेस क्या है। वैसे यहाँ पे इन्होंने फिजिकल स्टैंडर्ड्स की भी बात की हुई है, लेकिन वो नोटिफिकेशन में जैसे आएगा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एनसीसी होल्डर्स के बारे में भी कुछ बेनिफिट्स दिए हुए हैं। फाइव परसेंटेज का यहाँ पे है सी सर्टिफिकेट के लिए, बी सर्टिफिकेट के लिए थ्री परसेंटेज का ये रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन के मार्क्स में मिल जाएगा अगर एनसीसी सर्टिफिकेट है, ठीक है। अब यहाँ पे सिर्फ एनसीसी वालों के लिए बेनिफिट नहीं है, अगर आपके पास डिग्री है, ग्रेजुएशन किया है तो आपको बेनिफिट मिलेगा। डिस्टिंक्शन है तो पांच परसेंटेज ज्यादा आपको मार्क्स मिल जाएंगे जितने आए होंगे उसमें से जो आपके एग्जामिनेशन कंडक्ट होने वाली है। अगर डिस्टिंक्शन है, फर्स्ट क्लास है, सेकंड क्लास है, फर्स्ट क्लास है, सबको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बेनिफिट मिल जाएगा। किस तरीके से अप्लाई करना है तो बेसिक प्रोसेस है S S C dot N I C dot in website पे जाके आपको अप्लाई करना है। वहां पे आपको सारी चीजें, फोटोग्राफ वगैरह अपलोड करना है। एसएससी का प्रोसेस बहुत बेसिक है, एक पहले आपको बेसिक अकाउंट बनाना होगा, उसके बाद यहाँ पे आप जिस नोटिफिकेशन में अप्लाई करना चाहते हो वहां पे कर सकते हो। और सौ रुपये एप्लीकेशन फीस होती है एसएससी का, ये भी फिक्स है। यहाँ पे सिलेक्शन किस तरीके से होगा उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन शेयर कर देता हूँ। ये एग्जामिनेशन के सेंटर्स मोस्टली कॉमन रहते हैं, फिर भी दो तीन स्क्रीनशॉट लगेंगे, ऑलमोस्ट आपको हर जगह पे लोकेशन मिल जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे किस तरीके से एग्जाम की जाएगी तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है जो कि हंड्रेड मार्क्स की रहेगी, मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड इन्होंने बताए हुए हैं। फिर यहाँ पे physical endurance and measurement test conduct की जाएगी, जहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड्स चेक किए जाएंगे, वो क्वालिफाइंग नेचर में होंगे। फिर ट्रेड टेस्ट कंडक्ट करेंगे, वो Delhi Police कंडक्ट करेगी, वो भी क्वालिफाइंग नेचर में। और उसके अंदर यहाँ पे बाकी इंफॉर्मेशन दी हुई है कि आपका basic computer functions, thousand key depressions, ये सारी चीज़ें चेक की जाएगी, जो सारी चीज़ें क्वालिफाइंग नेचर में होगी। ये सारी टेस्ट जो है क्वालिफाइंग नेचर में है सिवाय एक के, जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, जिससे आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। अब बात करते हैं यहाँ पे ये एग्जाम में क्या होगा, तो आपको one hour and one and half hour ninety minutes का टाइम दिया जाएगा, जिसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। अच्छी बात यह कि नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है। और यहाँ पे आपको क्या पूछा जाएगा तो general awareness, general science, mathematics, reasoning and computer fundamentals का पेपर रहेगा। तो भाई बहुत सिंपल है, बीस मार्क्स का अवेयरनेस होगा, पच्चीस मार्क्स का जनरल साइंस, और यहाँ पे मैथमेटिक्स पच्चीस मार्क्स का, और Reasoning बीस मार्क्स का, और दस मार्क्स का कंप्यूटर का। तो इससे सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स होते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो ये पेपर आपके लिए बहुत आसान रहेगा।
आपकी यहाँ पे हेल्प करने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि एप्टीट्यूड एंड Reasoning की PREPARATION जो है वो आप कर सकते हो और काफ़ी आसानी से ये एग्जाम में एक्सेल कर सकते हो। इसका लेवल बहुत हाई नहीं रहने वाला है और इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा Prelims पैकेज जो हमने Well Academy पर लॉन्च किया हुआ है। अब ये जो Prelims पैकेज है सिर्फ और सिर्फ एसएससी के एग्जाम के लिए नहीं है। अगर आप ये Prelims पैकेज में से PREPARATION करते हो तो एसएससी की ये एग्जाम में सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा। एप्टीट्यूड एंड Reasoning में आप फुल मार्क्स आराम से स्कोर कर सकते हो। रही बात बाकी एग्जाम्स की जो यहाँ पे दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस या कंपनीज कंडक्ट करती है, वहां पे भी Prelims पैकेज आपको हेल्प करेगा, क्योंकि हमने इसको डिजाइन इस तरीके से किया हुआ है। 1200 से ज्यादा एग्जाम्पल्स हमने Video Lectures में सॉल्व किए हुए हैं, जहां पे आपको जो है सब कुछ हर टाइप का क्वेश्चन मिल जाएगा। 300 से ज्यादा Video Lectures होंगे। और अगर हम बात करते हैं एक्स्ट्रा बेनिफिट्स की, तो यहाँ पे आपको 200 Mock Test मिल जाएगी जो आप कभी भी कहीं पे भी बैठ के प्लेटफॉर्म से एक्सेस कर सकते हो। और ई बुक्स आपको मिलेगी रिवीजन के लिए। आप कोर्स को website as well as app दोनों पे एक्सेस कर सकते हो और ऐप पे आपको ऑफलाइन वीडियोस की भी फंक्शनैलिटी मिल जाएगी जैसे यूट्यूब पे मिलती है। और अभी बैक टू PREPARATION Offer चल रही है जिसके अंदर पूरा Prelims पैकेज आपको सिर्फ और सिर्फ 1500 में मिल जाएगा। नॉर्मल रेट इसका 7000 प्लस रहता है, लेकिन अभी Offer के अंदर ये आपको 1500 में मिल जाएगा। लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड कर दी है, जाके जरूर से चेक कर लेना। मोर देन 10,000 स्टूडेंट्स एनरोल कर चुके हैं और काफी पॉजिटिव रिव्यूज है, आप भी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अब बात करते हैं तो आपको एग्जाम की PREPARATION की टेंशन नहीं लेनी है, नेगेटिव मार्किंग नहीं और इसका लेवल भी कम रहेगा, तो ये बहुत अच्छी बात है। सिलेबस क्या होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जनरल अवेयरनेस का सिलेबस दिया हुआ है, जनरल साइंस का भी दिया हुआ है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री बेसिक रहेगा, मैथमेटिक्स जो कि aptitude and number system, ratio proportion, सब कुछ ये जो हमने पूरा कवर किया हुआ है Prelims के अंदर। Reasoning के अंदर भी ये सारे जो है चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे हमारे कोर्स में, और इसके अंदर तो कम चैप्टर्स है, इससे ज्यादा चैप्टर्स है जो बाकी एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं। उसके बाद कंप्यूटर फंडामेंटल्स का भी इन्होंने सिलेबस मेंशन किया हुआ है। सो ये सारी चीजें रहेगी। अब जो क्वालिफाइंग मार्क्स इन्होंने मेंशन नहीं किए, लेकिन कंडीशन बता दी है कि जितनी Vacancies है उससे 20 टाइम्स को यहाँ पे जो है आगे प्रोसीड करवाया जाएगा फिजिकल टेस्ट के लिए, और वहां पे फिल्टर और होंगे। सो फिजिकल टेस्ट में क्या होने वाला है, तो मेल Candidates के लिए यहाँ पे race, long jump, high jump conduct की जाएगी, जिसमें इन्होंने एज के हिसाब से डिटेल्स दी हुई है। फीमेल Candidates के लिए भी same race, long jump, high jump, लेकिन उसमें कंडीशन में थोड़ा बेनिफिट आपको मिल जाएगा एज अ फीमेल कैंडिडेट, तो वो भी मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे आपकी बाकी सारी चीजें फिजिकल एफिशिएंसी, तो यहाँ पे और भी मेजरमेंट्स दिए हुए हैं, जैसे मेल Candidates की हाइट 170 सेंटीमीटर्स और रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा as as per the category. और यहाँ पे चेस्ट का भी यहाँ पे साइज दिया हुआ है, और जो हिली एरियाज से उनको भी बेनिफिट्स दिए गए। फीमेल Candidates की हाइट 157 सेंटीमीटर्स दी हुई है और बाकी सारे जो क्राइटेरियाज है वो मेडिकल स्टैंडर्ड के आई बेटर आई सिक्स और सिक्स विदाउट ग्लास, ये सारी चीज़ें दी हुई है। मैं डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बार आप में से बहुत सारे बोलते हैं कि भाई ये सारी चीज़ें भी डिस्कस कर दिया करो। सो इस बार सब कुछ डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ। यहाँ पे नेक्स्ट ट्रेड टेस्ट भी कंडक्ट की जाएगी जो अगेन क्वालिफाइंग नेचर में होगी, उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। सो, उसका भी ड्यूरेशन है टोटल स्ट्रोक 5 15 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। Total words per time of test ये भी मेंशन किया हुआ है, 200 वर्ड्स पर 15 मिनट ये भी मेंशन किया हुआ है। सो, ये सारी चीज़ें हैं, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो पूरा नोटिफिकेशन। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको जो लिंक दूंगा ना वहाँ पे सारी डिटेल्स अवेलेबल है और उसी पेज पे ऑफिशियल अप्लाई करने की लिंक एंड ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिया हुआ है और आप यहाँ पे सब कुछ चेकआउट कर सकते हो। पूरा नोटिफिकेशन आई थिंक मैंने डिस्कस कर लिया है और कुछ बाकी नहीं रहता है। इनकेस अगर कुछ रह जाता है तो आप ज़रूर से बताना, नेक्स्ट टाइम से हम इसका ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे अप्लाई करने जब आप जाओगे तो बेसिक एक आपका अकाउंट बनेगा, उसके बाद आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे जाना होगा इनकी वेबसाइट पे जो पार्ट टू में आता है। पूरा नोटिफिकेशन चेक करोगे तो पार्ट वन में एक अकाउंट बनेगा आपका, पार्ट टू के अंदर आपका यहाँ पे जो है पूरा प्रोसेस स्टार्ट होगा। यहाँ पे Head Constable एंड पूरा आप स्क्रीनशॉट देख पा रहे होंगे एनेक्सचर टू ए के अंदर, तो ये पूरा आप देख लेना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। सो आई होप सब कुछ क्लियर रहा होगा। सैलरी बहुत अच्छी है तो अप्लाई ज़रूर से करना। और अगर आप Prelims Package में इंटरेस्ट रखते हो तो लिमिटेड टाइम Offer है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। PREPARATION में आपको बहुत हेल्प करने वाला है ये पैकेज, तो चेक कर लेना और एनरोल करना चाहते हो तो जल्दी से एनरोल कर लेना। इसी के साथ आज की इस वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।